तो चलिए आज बनाएंगे Sindhi Daal Basar। तो ये बहुत ही अच्छी डिश है जो सिंधी लोग अक्सर अपने घर में बनाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी और देखते हैं कि ये रेसिपी कैसे बनती है। तो ये देखिए रेडी है हमारी Sindhi Daal Basar और अब स्टार्ट करते हैं वीडियो कि कैसे बनती है। तो इसके लिए मैंने ली है एक कटोरी चना दाल, जिसको कि मैंने एक घंटे के लिए भिगो दिया था और वॉश कर लिया है। चार से पाँच प्याज लिए हैं, चार से पाँच टमाटर लिए हैं और तीन से चार हरी मिर्च ली है। तो यही इंग्रेडिएंट्स चाहिए, इसके अलावा इसके लिए कुछ भी नहीं चाहिए। तो चलिए सबसे पहले क्या करेंगे कि कुकर में मैंने ऑयल डाल दिया है, तीन चार चम्मच के करीब ऑयल डाला है। कोई भी कुकिंग ऑयल आप लोग जो यूज़ करते हैं वो डाल सकते हैं। अब ऑयल हमारा गर्म हो गया है तो प्याज को मैंने चॉप कर लिया था, तो वो सारा प्याज चॉप करके मैं इस पर डाल रही हूँ। देखिए आप, मोटा मोटा रफली आपको चॉप करना है, महीन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अल्टीमेटली हम लोग इसको सीटी लगाएंगे। तो देखिए अब इसको हम लोग भूनेंगे और अच्छा सा सुनहरा गोल्डन कलर लेके आएंगे इसके अंदर। तो ये अभी थोड़ा सा पिंक शेड आ गया है प्याज का, अभी थोड़ा सा इसको और भूनेंगे ताकि अच्छा सा कलर इसमें आ जाए। और इसके कलर की वजह से ही हमारी दाल का कलर अच्छा आएगा। अगर ये प्याज हमारा अच्छे से भुनेगा नहीं, अच्छा कलर इसमें नहीं आएगा तो दाल का कलर भी अच्छा नहीं आएगा। तो देखिए प्याज हमारा भुन रहा है अभी, दो मिनट अभी इसको और लगेंगे अच्छा कलर आने के लिए। इसको बीच बीच में ऐसे ही चलाते रहेंगे ताकि हमारे प्याज जल ना जाए। अगर क्योंकि जल जाएंगे तो फिर टेस्ट अच्छा नहीं रहेगा, दाल ख़राब हो जाएगी। तो अब देखिए प्याज का कलर हमारा बहुत अच्छा सा आ गया है। इसी तरीके का कलर हम लोग को चाहिए, ये इस तरीके का। बस अब इस समय पे क्या करेंगे हम लोग, इसमें डाल देंगे टमाटर और हरी मिर्च जो मैंने चॉप करके रख ली हैं। तो ये चॉप टमाटर हरी मिर्च डाल देंगे और इसके साथ जो है इसको भूनेंगे टमाटर के साथ। और इसके साथ ही क्या करेंगे, हम लोगों ने जो Chane ki Daal वॉश करके रखी थी वो भी इस टाइम पे इसमें डाल देंगे। तो टमाटर डाल दिए, प्याज अच्छे से भुन गया है और अब इसमें दाल डाल देंगे। और दाल को अच्छे से तीन से चार बार वॉश कर लेना है, उसके बाद ही डालना है। और मैक्सिमम आधा घंटा तो उसको भिगोना ही भिगोना है। तो ये देखिए मैं इसमें डाल दे रही हूँ दाल। दाल का पानी मैंने पहले ही निकाल दिया था और सिर्फ दाल मैं इसमें डाल रही हूँ। अब इसके साथ इसमें कुछ मसाले डालेंगे। मैं इसमें डाल रही हूँ पहले धनिया पाउडर, और धनिया पाउडर इसमें थोड़ा सा ज़्यादा डलता है तो मैं इसमें करीब दो चम्मच धनिया पाउडर डालूंगी।
तो ये देखिए मैंने इसमें धनिया पाउडर डाली। ये छोटे से जो चम्मच है ना, ऐसे में जो मसालदानी में रहते हैं वही दो चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ। थोड़ा सा मैंने इसमें लाल मिर्च डाला है और हरी मिर्च मैं ऑलरेडी डाल चुकी थी, हल्दी डाली है और नमक डाला है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। मैंने इसमें दो छोटे चम्मच नमक डाला है। अब इस दाल को अच्छे से मसालों के साथ हम लोग भूनेंगे जब तक कि जो है ऑयल ना रिलीज़ कर दे दाल, मसाले अच्छे से भुन जाएंगे, ऑयल रिलीज़ हो जाएगा, वो तब तक हमको इसको भूनना है। जब गर्मी आती है ना तो गर्मी में सिंधीज़ लोग इसको चावल के साथ ज़रूर बनाते हैं। रात में चावल के साथ, चिप्स के साथ इसको एंजॉय करते हैं। तो देखिए दाल हमारी भुन रही है और देखिए ऑयल रिलीज़ हो गया है, मसालों ने ऑयल रिलीज़ कर दिया, दाल अच्छे से भुन के तैयार हो गई है। तो अब इसमें हम एक गिलास पानी डाल देंगे। नॉर्मल जो एक गिलास पानी पीते हैं ना हम लोग घर में, वही वाला एक गिलास पानी डाल देंगे। बस इतना पानी इसमें सफिशिएंट होगा अभी। और अब इसका ढक्कन लगा के और इसमें कम से कम हम लोग छः से सात सीटी लगाएंगे। दो सीटी आप थोड़ी हाई फ्लेम पे लगा के फिर स्लो पे रख दीजिएगा और जब छः से सात सीटी लग जाए तो हम लोग कुकर को बंद कर देंगे। तो अब देखिए कुकर में छः से सात सीटी लग गई थी, स्टीम रिलीज़ हो गई कुकर की, मैं इसको खोल दिया है। देखिए तो दाल हमारे बनकर रेडी हो गई, पर अभी दाल मुझे थोड़ी सी सूखी लग रही है। तो अब क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा आधी कटोरी के करीब पानी डाल देंगे, क्योंकि हमको चावल के साथ सर्व करेंगे ना, तो पहले मथानी से जो है इसको मैं मैश कर रही हूँ। तो मैश करते समय हमें दाल को आधा घोंटना है और आधा थोड़ा सा खड़ा ही रखना है। इस तरीके से ही ये दाल बनाई जाती है, पूरा मैश नहीं करना है। तो अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा पानी डाल देंगे। दाल देखिए गाढ़ी लग रही है थोड़ी सी चावल के हिसाब से। अगर आपको रोटी के साथ सर्व करना हो तो आप इसी तरीके से सर्व कर सकते हैं। तो मैंने इसमें आधा कप पानी, आधी कटोरी पानी डाल दिया है। तो उसको अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इसको गैस पे रख देंगे ताकि जो हमने पानी डाला था वो फिर से बॉयल हो जाए। तो मैंने इसको देखिए गैस पे चढ़ा दिया है और सब चीज़ों को मिक्स कर लिया है। तो अब क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे। ये मैंने थोड़ा गरम मसाला डाल दिया और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। हरे धनिया से भी इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और उसके बाद हमने जो पानी डाला था ना, इसलिए इसको अच्छे से बॉईल करेंगे, पूरी दाल को मिक्स करके गरम मसाला धनिया वगैरह सब मिक्स कर देंगे और इसको एक अच्छा सा बॉईल आने देंगे। तो ये देखिए दाल हमारी बॉईल हो चुकी है और बहुत ही बढ़िया डिलीशियस दाल बनकर हमारी रेडी है। देखिए तो अब हम लोग इसको सर्व कर देंगे। मैंने इसको सर्व किया है दाल को चावल के साथ और चिप्स के साथ और हरी मिर्च तल दी थी मैंने दो, और उसके साथ मैंने इसको सर्व किया। और ये कंप्लीट मील डिश है और आप लोग इसके साथ आम भी सर्व कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये डिश, प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी होगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हो तो आप इसको सब्सक्राइब करिए। मैं मिलूंगी आपसे अगली वीडियो में। Until then bye.